साल 2010 और 2012 के बीच मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, गुजरात और उत्तर प्रदेश में 10 साइटों का सर्वेक्षण किया गया। बाद में यह पाया गया कि कूनो ही चीतों के लिए सबसे सही और सुरक्षित जगह है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक kuno national park में 21 चीतों के रहने की जगह है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज नामीबिया से लाए गए चीतों को मध्य प्रदेश के kuno national park में रिलीज कर दिया। अब 748 वर्ग किलोमीटर में फैला kuno palpur national park आठ अफ्रीकी चीतों का नया घर बन जाएगा। यह क्षेत्र छत्तीसगढ़ के कोरिया के साल जंगलों से मिलता जुलता है। बता दें कि कोरिया में लगभग 70 साल पहले मूल एशियाई चीते को आखिरी बार देखा गया था। दरअसल इन जंगली जानवरों को लाने से पहले भारत के कई इलाकों पर विचार किया जा रहा था कि इन्हें कहाँ रखा जाए। एक्सपर्ट्स के मुताबिक ऊंचाई वाले स्थानों, तटीय और पूर्वोत्तर क्षेत्र को छोड़कर भारत का मैदानी इलाका चीतों के रहने के लिए सही माना जाता है। 2010 और 2012 के बीच मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, गुजरात और उत्तर प्रदेश में 10 साइट्स का सर्वेक्षण किया गया। बाद में यह पाया गया कि मध्य प्रदेश के Sheopur जिले में बना कूनो राष्ट्रीय उद्यान ही चीतों के लिए सबसे सही और सुरक्षित जगह है। मध्य प्रदेश के kuno national park में नामीबिया से आए नए मेहमानों का पहला दिन काफी अच्छे से बीता। जल्द ही चीतों को 50 नए दोस्त भी मिलने वाले हैं। kuno national park में चंबल अभयारण्य से 50 घड़ियाल लाकर छोड़े जाएंगे। डीएफओ स्वरूप दीक्षित ने बताया कि मुरैना के देवरी सेंटर में पल रहे घड़ियालों के बच्चों में से 50 का स्लॉट कूनो नदी में भेजा जाएगा। भोपाल वाइल्डलाइफ से स्वीकृति मिल गई है। दौड़ने वाला जानवर है। kuno national park में कोई इंसानी बस्ती या गांव नहीं है और न ही खेतीबाड़ी। चीतों के लिए शिकार करने लायक बहुत कुछ है। यानी चीता जमीन पर हो या पहाड़ी पर, घास में हो या फिर पेड़ पर, उसे खाने की कमी किसी भी हालत में नहीं होगी। kuno national park में सबसे ज्यादा चीतल मिलते हैं, जिनका शिकार करना चीतों को पसंद आएगा। चीतल हिरण की प्रजाति चीता, बाघ और शेरों के लिए best prey base prey base माना जाता है। डॉट kuno national park में पहले करीब 24 गांव थे, जिन्हें समय रहते दूसरी जगहों पर शिफ्ट कर दिया गया। इन्हें kuno national park के 748 वर्ग किलोमीटर के पूर्ण संरक्षित इलाके की सीमा से बाहर भेज दिया गया।
एक्सपर्ट्स के मुताबिक kuno national park में 21 चीतों के रहने की जगह है। अगर 3200 वर्ग किलोमीटर में सही मैनेजमेंट किया जाए तो यहाँ पर 36 चीते रह सकते और पूरे आनंद के साथ शिकार कर सकते हैं। कूनो पार्क में चीता के साथ साथ बाघ, शेर और तेंदुए के लिए भी रहने के लिए सबसे बेहतरीन जगह है। इस जंगल में तेंदुओं की आबादी काफी है। यहाँ प्रति 100 वर्ग किलोमीटर में लगभग 9 तेंदुए पाए जाते हैं। चीता भले ही सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर है, लेकिन तेंदुए की तुलना में चीता कमजोर होता है। तेंदुआ चीते से ज्यादा ताकतवर माना जाता है। कभी-कभी तेंदुए चीतों पर हमला भी कर देते हैं, इसलिए इस बात का खास ध्यान रखा जाएगा कि चीते सुरक्षित रहें। कहाँ है kuno national park? कूनो राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। इसे वर्ष 2018 में देश के नेशनल पार्क की सूची में शामिल किया गया था। वाइल्ड सैंक्चुरी के तौर पर kuno national park की स्थापना वर्ष 1981 में की गई थी। यह मध्य प्रदेश के Sheopur और मुरैना जिलों तक फैला हुआ है। वर्ष 2009 में इस सैंक्चुरी में चीतों के पुनर्वास के लिए संभावित स्थल के तौर पर प्रस्तावित भी किया गया था। 17 सितंबर 2022 को यहाँ नामीबिया से नर्मदा चीते लाए गए। यह देश का पहला चीता अभयारण्य है। kuno national park कैसे पहुंचें? यदि आप इस नेशनल पार्क को देखना चाहते हैं तो आप रेल मार्ग, सड़क मार्ग, हवाई मार्ग से भी यहां पहुंच सकते हैं। एमपी में यहां जाने के लिए नज़दीकी हवाई अड्डा ग्वालियर है। यहां से मुरैना लगभग 30 किलोमीटर दूर है। ट्रेन से जा रहे हैं तो मुरैना, भिंड जिले तक ट्रेन से जा सकते हैं। इन सभी जिलों में आप बस से भी पहुंच सकते हैं। आप पर्सनल कार या गाड़ी भी बुक करके यहां पहुंच सकते हैं। पहले दिन चीतों ने खाया भैंस का मांस। तीन से भूखे चीतों को परीक्षण के बाद खाने में पहली बार भैंसे का मीट दिया था। वहीं उनकी हर एक्टिविटी पर नामीबिया के पशु चिकित्सकों ने 24 घंटे नजर रखी और इसी आधार पर हेल्थ परीक्षण किया। पहले दिन रात तक चीतों का आठ बार परीक्षण किया गया। kuno national park के रेंजर यशबंधु ने बताया कि जब से चीतों को कंपार्टमेंट में क्वारंटाइन किया गया है, तब से उनके पास कोई नहीं गया है। हालांकि बाहर से उनकी एक्टिविटी दिखाई दे रही है।
उन्होंने तीन चार बार पानी पिया, कुछ देर बाड़े में टहले। रविवार शाम को उन्हें भैंस का मांस खाने को दिया गया, जिसे सभी चीतों ने इसे खाया। पार्क के निदेशक उत्तम शर्मा ने बताया कि नामीबिया से भारत आने से पहले भी चीतों ने भैंस का मांस खाया था, इसलिए उन्हें रविवार को भी यही भोजन दिया गया। फिलहाल चीते सक्रिय और स्वस्थ हैं। तीस दिन तक उन्हें बाड़े में ही क्वारंटाइन रखा जाएगा। आठों चीते के नाम ओबान, फ्रेडी, क्रेडी, सवाना, आशा, सिबिली, सैसा और साशा रखे गए हैं। नए घर में चीतों ने पहला दिन घूमते और आराम करते हुए बिताया। kuno national park पिछले दिनों kuno national park काफी चर्चा में था। इसकी वजह थी इस पार्क में नामीबिया से लाए गए चीतों को रिलीज करना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन के अवसर पर यह कार्य किया गया था। हालांकि नामीबिया और kuno national park का तापमान, जलवायु, वातावरण में काफी फर्क है। ऐसे में ये भी सवाल उठता है कि क्या ये विदेशी चीते यहाँ सरवाइव कर पाएंगे। खैर, इन चीतों को देखने का मन है तो इसके लिए आपको जाना होगा मध्य प्रदेश, क्योंकि ये पार्क यहीं स्थित है। आइए जानते हैं kuno national park के बारे में कुछ खास बातें।